गुड आप्रनून आल इस्टुडेंट आप क्लास नाइन प्रस्नावली आफ 4.3 जिसका सेबंध कुश्चन है एक विद्याले की कच्छा नाइन्थ की छात्राएं यामनी और फातिमा ने मिलकर भूकंप प्योलित व्यक्तियों की सहायता के लिए परदान मंत्री राहत कोस में 100 रूपे अंसदान दिया एक रहखिक समीकरंड किये जो इन आकणों को संतुष्ट करती है आप उनका अंसदान यक्स रूपे और वाई रूपे मान सकती है इस समीकरंड का आलेख खीचिए तो दोनों के द्वारा अंसदान किया जा रहा है ओग टोटल अंसदान कितना है 100 रूपे तमाना यामनी द्वारा प्रधान मंत्री राहत कोस में दिया गया दान बराबर रूपे एक्स तथा फातिमा द्वारा प्रधान मंत्री राहत कोस में दिया गया दान बराबर रूपे उआई तो हमने माना यामनी द्वारा प्रधान मंत्री राहत कोस में दिया गया दान रूपे एक्स फातिमा द्वारा प्रधान मंत्री राहत कोस में दिया गया दान रूपे वाई अब ये टोटल रूपे कितना दिया जा रहा है एक्स रूपे दोनों को मिला था है फातिमा द्वारा दिया गया और यामनी द्वारा दिया गया दान दोनों का योग कितना है यक्स रूपे कितना है 100 रूपे तो यक्स प्लेस वाई बराबर 100 अब कहा जा रहा है एक रैखिक समीकरण लिखिए इन आकणों को संतुष्ट करती है, आप उनका अंसे दान रूपए या सवरवाई मान सकते हैं, इस समीकर्ण का आलेक खिंचने के लिए, तो आलेक खिंचने के लिए हमें कुछ मान प्राप्त करने होंगे, तो आले एक हींचने के लिए प्राप्त मान तो यह X प्लेस Y बराबर कितना है जब X बराबर 0 तो Y बराबर कितना हो जाएगा जब X का मान 0 होगा तो Y का मान कितना प्राप्त होगा है और जब X बराबर 100 हम लेंगे तो Y का मान क्या हो जाएगा 0, तो 100 plus y, तो 100 plus y बराबर 100, या y बराबर 100 minus 100, तो यह बराबर आजएगा 0, जब हमने x का मान 0 माना, तो y का मान कितना प्राप्ट हुआ, 100, और जब x का मान, हमने 100 माना, तो y का मान 0, तो यहां हमें प्राप्ट होता है, X Y जब X का मान 0 है तो Y का मान किदना आ रहा है 100 जब X का मान 100 है तो Y का मान 0 अब ये दो बिंद प्रात हुए 0,100 दूसरा है 100,0 अब इसको हमें आलेक द्वारा निरूपित करना है 0 ये एक्स अच एक्स डैस Y Y जीरो अब इसको कुछ पचास सव एक्सो पचास दो इसो लेते हैं इधार पचास सव एक्सो पचास दो सव अब देखिए पहला बिंद क्या है 0,100 ये एक्स पर चली गई दूरी क्या है 0 है और Y पर कितना है सव तो ये एक्स पर 0 के सामने और Y पर सौ के सामने तो ये आ रहा हमारा ये बिंद हुआ 0,100 दूसरा है 100,0 इसका मतलब x पर 100 और y पर 0 तो x पर 100 और y पर क्या है? 0 के सामने तो यह y है इस पर 0 के सामने और इधार x 100 के सामने तो यह बिंद होता है 100,0 अब हम इन दोनों को मिला देते हैं यह हमारा आलेक हुआ x प्लेस y बराबर 100 का इसका x प्लेस y बराबर 100 ठीक, इस तरह में करना था थैंक्स